हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल career tech funda में। मैं खुशबू और आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं electrician ट्रेड के important objective question answer series की, जिसके अंतर्गत ये आज की हमारी नौवीं क्लास है। इससे पहले की आठ क्लासेस हो चुके हैं, अगर आपने उन्हें नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख सकते हैं। ये क्लास किस लिए चल रही है? CITS Entrance Exam के रिगार्डिंग चल रही है। ये निमी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिससे आपके CITS Entrance Exam में डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लीजिए, ऐसी ही क्लासेस पाने के लिए और CITS से जुड़ी हर अपडेट पाने के लिए, ठीक है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है, कौन सी युक्ति धूप को विद्युत ऊर्जा में बदलती है, यानी सनलाइट को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करती है? तो कौन सी करती है? फोटोवोल्टाइक सेल जो होती है वो क्या करती है, हमारी सनलाइट को, यानी सूर्य से जो किरण आती है उसको क्या करती है, उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है, ठीक है। किस में करती है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which law secondary cell works, यानी द्वितीयक सेल किस नियम से कार्य करता है? तो ये फैराडेज लॉज ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस, यानी फैराडे के विद्युत अपघटन का नियम जो होता है वो जो है द्वितीयक सेल इस पे काम करता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि what is the formula to calculate the mass deposit during electrolysis, यानी विद्युत अपघट्य के दौरान एकत्रित द्रव्यमान की गणना करने का सूत्र क्या है, ठीक है। तो ये क्या है, M is equal to Z I T gram, ठीक है। ग्राम क्या है, जी एम क्या है, ग्राम है, यूनिट है। तो यहीं पे एम क्या है, एम क्या है, एम हमारा द्रव्यमान को डिनोट करता है, ठीक है। द्रव्यमान को एम से डिनोट करते हैं। जेड क्या होता है, जेड क्या होता है आपका, तो जेड होता है आपका विद्युत रासायनिक तुल्यांक, ठीक है। ये क्या होता है, विद्युत रासायनिक तुल्यांक, ठीक है। और यहाँ पे आई क्या है, आई आप जानते हैं, आई क्या होती है, विद्युत धारा होती है, यानी करंट होती है, ठीक है। और टी क्या है, तो टी हमारा समय हो गया, ठीक है। तो ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, M is equal to Z I T, और यूनिट क्या हो जाएगी इसकी, ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, how the capacity of batteries in cap specified, ठीक है। बैटरी की क्षमता कैसे बताई जाती है, ठीक है। बैटरी की क्षमता कैसे बताई जाती है, तो एम्पियर आवर में जो है हमारी बैटरी की क्षमता को डिनोट करते हैं। एम्पियर आवर जो यानी एम्पियर घंटा जो है वो कैपेसिटी की, बैटरी की कैपेसिटी को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, उस दोष का नाम बताइए जिस कारण से द्वितीयक सेल में प्लेट मुड़ जाती है। किस कारण से द्वितीयक सेल में प्लेट मुड़ जाती है? तो बकलिंग, ठीक है, बकलिंग क्या होता है, वो द्वितीयक सेल जो कि द्वितीयक सेल की जो प्लेट होती है वो क्या होती है, मुड़ जाती है बीच से। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का हमारा कि विद्युत आवेश की क्या इकाई है, what is the unit of electric charge. Electric charge की यूनिट क्या होती है, कूलाम्ब होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, लिथियम सेल का निर्गत वोल्टेज कितना होता है, यानी आउटपुट वोल्टेज कितना होता है लिथियम सेल का, तो ये 2.5 वोल्ट होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि what is the method of charging if the battery is to be charged for short duration at higher rate, यानी कम समय में उच्च दर से बैटरी आवेशित करने हेतु कौन सी विधि अपनाई जाती है। तो इसमें क्या बूस्ट चार्ज, ठीक है, बूस्ट चार्ज जो विधि होती है उसको अपनाते हैं, ठीक है, कम समय में उच्च दर से बैटरी आवेशित करने के लिए। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कार्बन जस्ता शुष्क सेल में, यानी जो कार्बन जिंक ड्राई सेल है उसमें कौन सा विद्युत अपघट्य प्रयोग किया जाता है, तो इसमें अमोनियम क्लोराइड का यूज किया जाता है, ठीक है, ठीक है, जो इलेक्ट्रोलाइट होता है वो किसका होता है, अमोनियम क्लोराइड का। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, द्रवों में विद्युत धारा प्रवाहित होना कौन सा प्रभाव है, ठीक है, द्रवों में विद्युत धारा का प्रवाह होना कौन सा जो है प्रभाव है, तो ये केमिकल, ठीक है, केमिकल इफेक्ट है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का, सीसा अम्ल बैटरी में, ठीक है, ऋणात्मक प्लेट बनाने हेतु कौन सा पदार्थ प्रयोग होता है, यानी which material is use to make negative plates in lead acid battery, ठीक है, तो यहाँ से स्पॉन्ज लेड का यूज किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which technique is use to control the corrosion of a metal surface, ठीक है, धातु सतह के क्षरण के नियंत्रण हेतु यानी जंग के जंग से बचाने हेतु कौन सी तकनीकी का प्रयोग किया जाता है, तो यहाँ पर कैथोडिक प्रोटेक्शन का यूज किया जाता है। कैथोडिक लेयर जो है उसको प्रोटेक्टिव लेयर लगाया जाता है जिससे वो क्षरण से बच जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which cell is most often used in digital watches. ठीक है, डिजिटल घड़ियों में सामान्यतः कौन सा सेल प्रयोग होता है? जो डिजिटल घड़ियाँ होती हैं उसमें कौन सा सेल प्रयोग किया जाता है? तो इसमें मरकरी, ठीक है, मरकरी का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, what is the effect if one cell is connected with reverse polarity in parallel combination circuit. यानी समांतर युग्मन परिपथ में यदि एक सेल को विपरीत ध्रुवता के साथ संयोजित किया जाए तो क्या प्रभाव होगा? ठीक है, तो क्या होगा इससे, विल गेट शॉर्ट सर्किटेड, ठीक है, लघुपथित हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका आज का कि what is the function of fine selector, ठीक है, स्विच इन बैटरी चार्जर। ठीक है, बैटरी आवेशक में फाइन सेलेक्टर स्विच का क्या कार्य होता है? तो ये क्या करता है, सिलेक्शन ऑफ करंट रेटिंग, धारा रेटिंग का चुनाव ये करता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ से ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का हमारा, what is the what is the effect one on output power with respect to temperature in solar cell. Solar सौर सेल में तापमान के संदर्भ में निर्गत शक्ति यानी आउटपुट वोल्टेज पर क्या प्रभाव होता है? तो क्या होता है कि ये decrease with decrease in temperature, ठीक है, टेम्परेचर घटने के साथ ही क्या होता है, जो आउटपुट पावर होती है वो भी क्या होती है, डिक्रीज होती है। ठीक है, टेम्परेचर डिक्रीज होता है तो क्या होता है, आउटपुट पावर भी क्या होती है, डिक्रीज होती है। ऑप्शन नंबर यहाँ से हमारा डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बैटरी में आवेशन के समय हाइड्रोमीटर का क्या उद्देश्य है, यानी what purpose the hydrometer is use during charging of battery. ठीक है, बैटरी के चार्जिंग के समय क्या होता है, हाइड्रोमीटर का क्या यूज होता है? तो हाइड्रोमीटर से क्या होता है, विद्युत अपघट्य की विशिष्ट गुरुत्व निर्धारित करने में हाइड्रोमीटर का यूज किया जाता है, यानी स्पेसिफिक ग्रेविटी को निर्धारित करने के लिए। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का हमारा, फैराडे के विद्युत अपघटन के प्रथम नियम का सूत्र क्या है, यानी what is the formula of Faraday's first law of electrolysis. ठीक है, तो first law of electricity electrolysis का फॉर्मूला क्या होता है, M is equal to Z I T. ठीक है, M is equal to Z I T होता है। और फैराडे का विद्युत अपघटन का प्रथम नियम क्या कहता है कि किसी भी विद्युत अपघट्य के विद्युत अपघटन में, ठीक है, विद्युत अपघटन के फलस्वरूप प्रत्येक इलेक्ट्रॉन पर मुक्त इलेक्ट्रॉन होने वाले पदार्थ की मात्रा विलयन में से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के क्या होती है, समानुपाती होती है, यानी M is directly proportional to I. ठीक है, ये क्या होता है हमारा फराडे का फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग ये होता है और इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, M is equal to Z I T, ठीक है। जहाँ पे जेड क्या है, जेड हमारा है विद्युत रासायनिक तुल्यांक, ठीक है। जेड क्या है, विद्युत रासायनिक तुल्यांक है। और क्या है, टी हमारा समय है, आई आप जानते हैं करंट है, ठीक है, I current है, और एम क्या है, पदार्थ की मात्रा है, ठीक है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which is used as an electrolyte in lead acid battery, ठीक है। सीसा अम्ल सेल में विद्युत अपघट्य की तरह क्या उपयोग किया जाता है, तो इसमें डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड का यूज किया जाता है, यानी तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ठीक है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि what is the total voltage of the circuit, यानी परिपथ का कुल वोल्टेज क्या है। ये एक सर्किट दे रखा हुआ है, ठीक है, इसका कुल वोल्टेज पूछा है। ये क्या है, ये लोड लगा हुआ है, ठीक है, ये क्या है, लोड लगा हुआ है। और ये क्या है, ये सब क्या है, ये सेल लगी हुई है हमारी, ठीक है। और इसकी वोल्टेज रेटिंग कितनी दे रखी हुई है, इसमें पिक्चर में क्लियर नहीं है, लेकिन 1.5 या 1.6 है, ठीक है। ये 1.5 मतलब ये सभी चीज़ें क्या हैं, ये किस में जुड़ी हुई हैं सभी सेलें, ये सभी सेलें किस में जुड़ी हुई हैं, तो ये पैरेलल में जुड़ी हुई हैं, ठीक है। किस में जुड़ी हुई हैं, पैरेलल में जुड़ी हुई हैं, पैरेलल सीरीज में, सॉरी पैरेलल में जुड़ी हुई हैं। और इनका वोल्टेज रेटिंग कितना है, 1.5 वोल्ट मान लेते हैं, क्लियरली नहीं है, 1.5 वोल्ट मान लेते हैं। तो 1.5 वोल्ट यहाँ भी है, 1.5 वोल्ट यहाँ भी है, 1.5 वोल्ट, 1.5 वोल्ट, 1.5 वोल्ट, ठीक है। सभी सेल में कितनी है, 1.5 वोल्ट की वोल्टेज रेटिंग है, ठीक है, सभी सेल में। और ये किस में जुड़ी हुई है, पैरेलल में। तो हमसे क्या पूछ रहा है यहाँ पर, टोटल वोल्टेज पूछ रहा है, यानी वीटी पूछ रहा है, टोटल वोल्टेज कितना होगा। तो यहाँ पर मैं बता दूं आपको, जो पैरेलल में जब हम सेल को जोड़ते हैं तो टोटल वोल्टेज पे आपके कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। टोटल वोल्टेज पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, चाहे यहाँ पर सेल आप 100 लगा दीजिए तब भी इसके टोटल वोल्टेज का मान कितना आएगा, 1.5 वोल्ट ही आएगा, ठीक है। इसके वो टोटल वोल्टेज पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर यही चीज़ यहाँ पर सीरीज़ में होती तो क्या होता, सभी ये जो वोल्टेज रेटिंग है सभी सेल की आपस में जुड़ जाती, यानी कितने सेल यहाँ पर लगे हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, छः, छः वो छः सेल लगी हुई है, यानी छः वोल्टेज रेटिंग है और ये छः वोल्टेज रेटिंग आपस में जुड़ जाती यदि ये सीरीज में होती, ठीक है। यहाँ पर किस में जुड़ी हुई हैं सभी सेलें, पैरेलल में जुड़ी हुई हैं, तो इसकी वोल्टेज रेटिंग पर जो टोटल वोल्टेज रेटिंग है उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उस पर भी आंसर कितना आएगा, 1.5 वोल्ट ही आएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर हमारा 1.5 वोल्ट ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका कि what is the auto outcome at the positive plate after the chemical reaction in lead acid battery during charging, यानी सीसा अम्ल सेल की आवेशन की रासायनिक क्रिया के दौरान धनात्मक प्लेट पर क्या आएगा, ठीक है। तो इस पे क्या आएगा, लेड पेरोक्साइड, ठीक है। लेड पेरोक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है, पी बी ओ टू, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बैटरी के आवेशन के दौरान वेंट प्लग का खुला, वेंट प्लग को खुला क्यों रखा जाता है, ठीक है। Why the vent plug is kept open during charging of a battery, ठीक है। तो to escape the gas freely, ठीक है, गैसों को स्वतंत्रता पूर्वक बाहर निकालने हेतु हम क्या करते हैं, वेंट प्लग को खुला छोड़ देते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का कि in which method the battery is charged at low current for long period, कौन सी विधि में बैटरी को कम धारा पर लंबे समय तक आवेशित किया जाता है, तो ट्रिकल चार्जिंग मेथड द्वारा, ठीक है। ट्रिकल चार्जिंग मेथड द्वारा क्या करते हैं हम जो है किसी भी बैटरी को कम धारा पर लंबे समय तक आवेशित कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। How the hard sulphation defect in lead acid battery can be rectified, ठीक है। सीसा अम्ल बैटरी में कठोर सल्फेशन दोष को कैसे जाना जाता है, तो किसके द्वारा जाना जाता है, charging the battery for longer period at low current, ठीक है। बैटरी को कम धारा से लंबे समय तक पुनः आवेशित करके रखने से क्या होता है, हम इस दोष को जान सकते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का कि which material is use to cathode negative electrode in silver oxide battery, ठीक है। सिल्वर ऑक्साइड बैटरी में कौन सा पदार्थ कैथोड इलेक्ट्रोड की तरह उपयोग किया जाता है, तो जिंक, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चांदी का विद्युत रासायनिक तुल्यांक यानी इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट क्या है, ठीक है।
चांदी का विद्युत रासायनिक तुल्यांक क्या होता है? ये होता है आपका one point one A one eight two M G per coulomb, यानी मिलीग्राम पर कुलाम। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का? What is the outcome of the chemical reaction that takes place in negative plate of lead acid battery during discharging? यानी सीसा अम्ल सेल की निरावेशन की रासायनिक क्रिया के दौरान ऋणात्मक प्लेट पर क्या आएगा? ठीक है, ऋणात्मक प्लेट पर क्या आएगा? तो लेड सल्फेट यानी P B S O four आएगा। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्या है? What is the purpose of separator in lead acid battery? सीसा अम्ल बैटरी में विभाजक का क्या उद्देश्य होता है? तो to avoid short in between the positive and negative plate. ठीक है, धनात्मक और ऋणात्मक प्लेट के मध्य लघुपतन होने से रोकने का कार्य करता है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का हमारा? Which instrument is used to measure the specific gravity of electrolyte in lead acid battery? यानी सीसा अम्ल बैटरी का विशिष्ट घनत्व मापने हेतु कौन सा उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे हाइड्रोमीटर का यूज किया जाता है। इससे पहले क्वेश्चन आ चुका है, थोड़ा घुमा के ये क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सीसा अम्ल बैटरी में बकलिंग दोष का क्या प्रभाव पड़ता है? ठीक है, बकलिंग दोष का क्या इफेक्ट होता है? Bending of the electrodes, electrode का मुड़ जाना क्या होता है? बकलिंग इफेक्ट कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? What is the total output voltage of the circuit? परिपथ का कुल निर्गत वोल्टेज, आउटपुट वोल्टेज हमें फाइंड करना है। ठीक है, तो ये एक सर्किट दे रखा है, इसका टोटल वोल्टेज हमें फाइंड करना है। ठीक है, तो यहाँ पर कितनी सेल लगी हुई हैं? टोटल तीन सेल लगी हुई हैं, एक दो और ये तीन। ठीक है, सबका वोल्टेज रेटिंग कितना है? तो 1.5 volt, 1.5 volt and 1.5 volt. अब यहाँ आप ध्यान दे सकते हैं कि ये क्या है, हमारा ओपन सर्किट है। ठीक है, ये सर्किट क्या है? ओपन सर्किट है और ये क्या लगा हुआ है? वोल्ट मीटर लगा हुआ है। ठीक है, ओपन सर्किट है और वोल्ट मीटर लगा हुआ है। तो क्या होता है कि ये जब ये ओपन सर्किट है तो हमें जितना जो है आउटपुट, ये जितना सोर्स से हमें टोटल वोल्टेज मिलेगा वही हमारा क्या होता है, आउटपुट वोल्टेज होता है। ठीक है, जितना हमें सोर्स से वोल्टेज मिल रहा है वही हमारा क्या होता है, टोटल वोल्टेज रीडिंग में वो, यानी इस वोल्ट मीटर में टोटल इसकी वोल्टेज रेटिंग रीडिंग जो है दिखने लगेगी।
तो यहाँ पर सेल आप देखेंगे तो सेल क्या है, ये माइनस प्लस है, लेकिन ये सेल क्या है, प्लस माइनस है, फिर ये क्या है, माइनस प्लस, यानी इसका जो साइन कन्वेंशन है, इस सेल का जो साइन कन्वेंशन है वो क्या है, अपोजिट है। यानी ये जो दो सेल हैं वो एक तरह से जुड़े हुए हैं, बट ये जो बीच वाला सेल है ये क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में जुड़ा हुआ है, ठीक है। चूँकि ये सीरीज क्रम में है तो अगर आप इस सेल को प्लस में लेते हैं तो ये सेल और ये सेल दोनों समान है, तो ये भी किसमें होगा, प्लस में, और ये अपोजिट में है तो ये किसमें हो जाएगा, नेगेटिव में। अब यहाँ 1.5 वोल्ट, ठीक है, ये फर्स्ट जो सेल है उसकी वोल्टेज रेटिंग ये किसमें है, प्लस में, देन माइनस में, क्योंकि ये अपोजिट में जुड़ा हुआ है, इसकी रीडिंग कितनी है, 1.5 वोल्ट। फिर ये लास्ट तीसरी वाली वो सेल की वोल्टेज रेटिंग कितनी है, प्लस 1.5 वोल्ट, ठीक है। जब ये प्लस माइनस प्लस माइनस ये कैंसिल हो जाएगा तो इस टोटल वोल्टेज रेटिंग यानी आउटपुट वोल्टेज रीडिंग कितनी आ जाएगी, 1.5 वोल्ट, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अगर यही चीज़ सीरीज मतलब कि सेम होती, मतलब इनका साइन कन्वेंशन जो सेल लगी हुई है सेम डायरेक्शन में लगी होती है और साइन कन्वेंशन सेम होता, तो ये तीनों सेल आपस में क्या होती, जुड़ जाती, और जुड़ने के बाद वही टोटल आउटपुट वोल्टेज हमें यहाँ पर वोल्ट मीटर में दिख जाता। यानी तब हमारा आंसर क्या आता, जब इन तीनों को जोड़ देते तो 4.5 वोल्ट आता, ठीक है। अभी हमारा आंसर क्या है, चूँकि ये अपोजिट डायरेक्शन में है तो 1.5 वोल्ट हमारा आंसर हो जाएगा। तो 1.5 वोल्ट कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का आपका कि which is used as opposite sorry as a positive electrode in dry cell. शुष्क सेल में धनात्मक इलेक्ट्रोड के रूप में क्या प्रयोग होता है, तो इसमें क्या यूज होता है, कार्बन का यूज होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, भार बढ़ने पर, ठीक है, भार बढ़ने पर सेल के सिरों के वोल्टेज में क्या होगा, ठीक है। भार बढ़ने से सेल के सिरों के वोल्टेज में क्या होगा, तो ये आपका डिक्रीज हो जाएगा। जो सेल के सिरों में वोल्टेज होगा वो क्या होगा, डिक्रीज होगा। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, how local action defect is prevented in voltaic cell. Voltaic cell में स्थानीय क्रिया दोष को कैसे रोका जाता है, तो स्थानीय वोल्टाइक सेल में क्रिया दोष को कैसे रोकते हैं, बाई By amalgamating the zinc plate, यानी जस्ता प्लेट पर अमलगम करके, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। What does the letter Z indicated in the formula, ठीक है, M is equal to Z I T, ठीक है, M is equal to Z by I T, ठीक है, ये क्या है? तो ये ई सी ई ऑफ इलेक्ट्रोलाइट यानी विद्युत अपघट्य का ई सी ई जो है इंगित करता है, यानी इंडिकेट करता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the electrochemical equivalent, यानी electrochemical equivalent E C of copper, तांबे का विद्युत रासायनिक तुल्यांक क्या है? तो ये zero point three two nine milligram per coulomb, option number A सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which is the cause for buckling defect in lead acid battery, सीसा एसिड बैटरी में बकलिंग दोष का कारण क्या है? तो ओवर चार्जिंग और ओवर डिस्चार्जिंग, यानी अति आवेशन और अति निरावेशन ही क्या होता है, बकलिंग का रीजन होता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which apparatus is used to check the charging condition of voltage in battery, यानी बैटरी में वोल्टेज की चार्जिंग स्थिति की जांच करने के लिए किस उपकरण का यूज किया जाता है? तो हाई रेट डिस्चार्ज टेस्टर का यूज किया जाता है, ठीक है, हाई रेट डिस्चार्ज टेस्टर का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन क्या है? इलेक्ट्रोलिसिस के दौरान कौन सा हिस्सा इलेक्ट्रॉन खो रहा है? What is what which part is losing electron during electrolysis? तो एनोड होता है जो, वो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन खोता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
तो आज का हमारा ये आखिरी सवाल रहा। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को
सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।